Hello everyone, welcome to Nayra study hub. आप सब कैसे हैं? I hope कि आप सभी अच्छे होंगे और अपनी स्टडी को कंटिन्यू कर रहे होंगे। फ्रेंड्स, आज के वीडियो लेक्चर में जो आपका सब्जेक्ट मैथ हो जाता है, इसके pawan series के अति लघु उत्तरीय टाइप क्वेश्चन की सीरीज को कंटिन्यू करेंगे, जो आप लोगों के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। सो वीडियो को बिल्कुल भी स्किप ना कीजिएगा और वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। और फ्रेंड्स, एक चीज़ बताना चाहेंगे कि अगर कहीं पर कोई भी डाउट है, कोई भी कन्फ्यूज़न है, कोई भी चीज़ क्लियर नहीं हो पा रही है, तो प्लीज़ आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करें, हम उसका रिप्लाई आप लोगों को ज़रूर से ज़रूर देंगे। क्योंकि देखिए भाई, ये मैथ का सब्जेक्ट है, ऐसा तो है नहीं कि अगर कोई चीज़ नहीं भी समझ में आई तो आप मनगढ़ंत में कराएं, है ना। तो बिल्कुल भी ऐसा नहीं है, क्योंकि तुक्केबाजी इसमें नहीं चलती है। तो इसमें क्या आपको हर एक चीज़, रेट चीज़ पता होनी चाहिए। तो अगर कहीं पर कुछ डाउट है, कुछ क्लियर करना है, तो आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, ठीक है ना। हम उसका रिप्लाई आप लोगों को ज़रूर से ज़रूर देंगे। तो चलते हैं आज की सीरीज़ का फर्स्ट नंबर क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन आपका हो जाता है, माध्यिका किसे कहते हैं। माध्यिका समझ लेते हैं। यदि आंकड़ों को आरोही या अवरोही क्रम में व्यवस्थित किया जाए तब मध्य में आने वाले पद का मध्य मान यानी पद का मान माध्यिका होता है। तो सबसे पहले हम ये समझ लेते हैं आरोही और अवरोही क्रम, है ना। आरोही क्रम क्या होता है, जैसे वन टू थ्री फोर फाइव इस तरह से आप लिखते चले जाएं, ये क्या हो जाता है, ये आपका आरोही क्रम हो जाता है। आप इस तरह से समझ सकते हैं, जैसे आप सीढ़ियों पे चढ़ रहे हैं तो पहले पहले स्टेप पे, फिर दूसरी पे, फिर तीसरी पे, फिर चौथी पे, आप इस तरह से चढ़ते चले गए, फिर पांचवें स्टेप पे, फिर छठी स्टेप पे। और अवरोही यानी जैसे यहाँ पे पांच लिखे हुए, पाँच, फिर चार, फिर तीन, फिर दो, फिर एक, यानी कि ऊपर से नीचे आपने क्या किया, पहले फिफ्थ स्टेप पे आपने पैर रखा, फिर फोर, फिर थ्री, फिर टू, फिर वन। तो इस तरह से आपका ये क्या हो जाता है, आरोही और अवरोही। और यहाँ पे माध्यिका किसे कहते हैं ये पूछा गया है। तो जब आप उसको क्या कर लेंगे, जैसे मान लीजिए आपने आरोही या अवरोही क्रम में व्यवस्थित किया, तो जो बीच में पद आया, देखिए one two three four five, two इधर निकाल दीजिए, टू इधर निकाल लीजिए, यानी थ्री जो हो गया ये आपका क्या है, ये माध्यिका हो जाती है। उसके बाद क्वेश्चन है आपका, निम्नलिखित आंकड़ों का निम्नलिखित आंकड़ों का बहुलक ज्ञात कीजिए। तेरह, चौदह, दस, बारह, ग्यारह, बारह, तेरह, बीस, अट्ठारह, बारह, दस, बारह। तो इसमें क्या है, इसमें देखिए तेरह जो है वो कितना है, तो तेरह आपका वन और आपका देखिए यहाँ पे टू, यानी तेरह कितने बार आए हैं, तो दो बार आए हुए हैं, ठीक है ना। और उसके बाद आपका क्या हो जाता है, जो चौदह है, तो देखिए यहाँ पे एक ही बार आया है, है ना, एक ही बार आया है, तो एक बार लिख लेते हैं। उसके बाद आपका हो जाता है दस, देखिए कितनी बार आए हैं, एक और दो, यानी दस आपके कितनी बार आए हैं, तो दो बार आए हैं। उसके बाद आपका बारह कितनी बार आए हैं, तो देख लेते हैं, एक दो तीन और चार, तो बारह जो है वो चार बार आए हैं। यहाँ पे देखिए सबसे पहले समझ लेते हैं कि सारे अंकों को निकाल लेते हैं, ठीक है ना। फिर ग्यारह देखिए कितनी बार आए हैं, तो यहाँ पे आप देख लेते हैं एक, एक बार ग्यारह आया है ना, ग्यारह कितनी बार आए हैं तो एक बार, और बीस देखिए कितनी बार आए हैं तो एक बार, और अट्ठारह भी कितनी बार आए तो एक बार। तो इस तरह से जो सबसे ज़्यादा बार संख्या आई होती है, यानी बारह जो है चार बार वो संख्या आई हुई है, देख लीजिए आप बारह चार बार संख्या आई हुई। तो बारंबार यानी बहुलक का मतलब क्या होता है, बहुलक का मतलब होता है कि जो सबसे ज़्यादा बार संख्या आई हो तो बहुलक कहलाती है। तो यहाँ पे जो बारह संख्या है वो क्या हो जाती है, वो चार बार आई, इसलिए ये बहुलक हो जाता है, ठीक है ना। उसके बाद सेकंड में आप देख लें, सबसे पहले जो उन्नीस है वो कितनी बार आया, तो यहाँ पे उन्नीस हो जाता है एक बार। और उसके बाद आप देख लें आपका पच्चीस कितनी बार आया है, तो यहाँ से आप देख लें पच्चीस भी एक बार आया है, है ना, यहाँ पे पच्चीस है, पच्चीस भी एक बार आया है। उसके बाद जो छत्तीस है, छत्तीस भी देखिए यहाँ पे और भी छत्तीस है क्या, नहीं, तो छत्तीस भी एक बार आया हुआ है। आपको ये सब करना रहेगा, ऐसा नहीं कि आपने तुक्के चला दिए और ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, ठीक है ना, ये सब करना रहेगा। तो छत्तीस कितनी बार आए हैं, तो एक बार। फिर अड़तीस पे आ जाएँ तो अड़तीस देखिए एक, फिर दो, फिर तीन, फिर चार, यानी अड़तीस कितनी बार आए हैं, तो चार बार आए हुए हैं। उसके बाद बीस कितनी बार आए हैं, तो देखिए बीस यहाँ पे एक बार, बीस एक बार, और अट्ठारह भी एक बार, और तीन देखिए यहाँ पे तीन जो है वो भी एक बार, और बाईस भी एक बार। यानी कहने का मतलब है जो अड़तीस है वो चार बार आए, यानी इसका जो बहुलक हो जाता है वो चार हो जाता है। तो I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि बहुलक क्या होता है, जो संख्या सबसे ज़्यादा बार आई होती है वही बहुलक हो जाता है। उसके बाद क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, क्वेश्चन देख लेते हैं कि बारह बारह तेरह बारह दस को, यानी दस का यहाँ पे होगा, दस का बहुलक बताएं। अब बहुलक आपको पता है कि जो सबसे ज़्यादा बार संख्या आई होती है वही बहुलक हो जाता है। तो देखिए बारह कितनी बार आया है, तो एक दो तीन बार बारह आया हुआ है, है ना। फिर उसके बाद तेरह कितनी बार आया है, तो तेरह एक बार आया हुआ है। और आपका दस कितनी बार आया है, तो दस आपका देखिए यहाँ पे एक बार आया है, यानी कि बारह जो आपका हो जाता है वो बहुलक हो जाता है, क्योंकि बारह ही सबसे ज़्यादा बार आया हुआ है नंबर। उसके बाद क्वेश्चन हो जाता है आपका, लंबवृत्तीय बेलन के वक्र पृष्ठ के क्षेत्रफल का सूत्र बताएं। तो लंबवृत्तीय बेलन के वक्र पृष्ठ के क्षेत्रफल का सूत्र हो जाता है, वक्र पृष्ठ यानी क्या होता है, सिर्फ कौन सा एरिया होता है, जैसे आपका बेलन कुछ इस तरह से बना होता है, इसको देख लेते हैं। बेलन आपका ऐसे ही तो बना होता है ना, इस तरह से। और जो ये एरिया होता है, सिर्फ ये एरिया ऊपर नीचे को छोड़कर, इसको और इसको छोड़कर और वृत्त को छोड़कर, क्योंकि ये ऊपर का और नीचे का और वृत्त को छोड़कर होता है, ये वक्र पृष्ठ होता है। तो इसका जो सूत्र हो जाता है वो क्या हो जाता है, तो इसका सूत्र आपका हो जाता है टू पाई आर और H, two pi R H. और देखिए जब जहाँ पे कोई सिंबल नहीं होता है तो उसको तो गुणा करना होता है, तो आपको पता है टू पाई आर और गुणे एच आप ऐसे भी लिख सकते हैं। और क्योंकि आपको देखिए ये है टू इंटू पाई है ना, आप जब लिखेंगे तो कैसे लिखेंगे, टू इंटू पाई का मान कितना होता है, तो बाईस बटा सात है ना, बाईस बटा सात होता है। फिर आर का मान जो हो यहाँ पे गुणा करके लिख दें, लिख दें, और एच का जो मान हो तो गुणा करके एच का मान लिख दें। इसी तरह से तो मतलब सब गुणा करना होता है। क्वेश्चन हो जाता है लंबवृत्तीय शंकु के आयतन का सूत्र लिखिए। तो लंबवृत्तीय शंकु के आयतन का सूत्र, शंकु कैसा होता है, जो जोकर वाली टोपी, जो बर्थडे में टोपी लगाई जाती है, वही तो ऐसे ही तो होता है। तो ये आपका क्या हो जाता है, शंकु हो जाता है। और शंकु का आयतन कितना होता है, तो एक बटा तीन कितना, तो एक बटा तीन और पाई आर स्क्वायर एच हो जाता है, यही हो जाता है ना। देखिए आपका लिखा भी है शंकु का आयतन बराबर एक बटा तीन पाई आर स्क्वायर एच. इनको आप बहुत अच्छे से याद कर लीजिए, क्योंकि देखिए ये बहुविकल्पी टाइप में तो है, क्योंकि मैथ में क्या होता है, जो बहुविकल्पी टाइप में है तो वो हो सकता है आपके अति लघु में भी आ जाए, हो सकता है लघु में भी आ जाए, क्योंकि इसमें थोड़ा सा क्वेश्चन बढ़ा देंगे, क्योंकि आप सूत्र लिखेंगे फिर मान वो दिए होंगे, मान आपको पुट करने होंगे और उसको आपको गुणा करना होगा, जैसे भी आपका होता है वो सब करना रहेगा, है ना। तो इसलिए आप सूत्र बहुत अच्छे से याद कर लें और कंफ्यूजन बिल्कुल भी ना छोड़ें कि कहीं पे कंफ्यूजन हो कि हो सकता है ये है, हो सकता है वो हो, ऐसा नहीं। एक्यूरेट है तो यही है, हंड्रेड टेन परसेंट है तो यही है। शंकु का आयतन है तो वन बटे three pi R square H है तो यही है, इसके सिवा और कुछ नहीं है। इस तरह से आप चीज़ों को याद करें, ठीक है ना, क्योंकि भाई इसमें तो थोड़ा बहुत याद तो करना ही रहता है। युगपत समीकरण किन्हें कहते हैं? युगपत समीकरण, युगपत समीकरण कहिए या रेखीय समीकरण कहिए, जिसमें दो चर हों। दो चर का मतलब क्या है? चर मतलब क्या होता है, जो एक्स वाई जेड इस तरह से होते हैं ना, और एक वाई, जैसे दो चर एक्स हो और एक वाई हो। युगपत यानी युग्म है, युग्म मतलब जोड़े, जिसमें दो समीकरण है, दो समीकरण दो चर है। दो चर वाला जो समीकरण होता है वो कैसा दिखता है, तो दो समीकरण वाला जो चर होता है वो A X plus B Y plus C बराबर जीरो दिखता है। कैसा दिखता है, तो ऐसा दिखता है, ठीक है ना।
बस कॉन्सोनेंट्स बदलते हैं इसमें। ए स्क्वायर यानी ए और यहाँ पे ये एक्स प्लस बी और ये इस तरह से प्लस सी ये आपका हो जाता है, ठीक है ना। ये क्या है, ये स्टैंडर्ड इक्वेशन हो जाती है। इस तरह से आप यहाँ पे देख सकते हैं युगपत समीकरण। तो अज्ञात चर वाले समीकरण ए वन, यहाँ पे देखिए वन लगा है, फिर एक्स, फिर plus B one Y plus C one बराबर ज़ीरो, तो ए यहाँ पे दो लगा हुआ, फिर एक्स प्लस बी और यहाँ पे ये ये देखिए नीचे, फिर वाई, फिर सी और यहाँ पे दो लगा हुआ है, ठीक है ना। उसके बाद आपका हो जाता है वृत्त के व्यास का सूत्र क्या है। तो वृत्त का व्यास यहाँ पे देख लेते हैं, वृत्त का व्यास जो है वो आपका हो जाता है टू इंटू त्रिज्या। क्या हो जाता है, टू इंटू त्रिज्या हो जाता है। इस तरह से आपका ये राइट हो जाता है। वृत्त की परिधि का सूत्र बताएं, तो वृत्त की परिधि का सूत्र इसको देख लेते हैं। वृत्त की परिधि का सूत्र होता है पाई इंटू व्यास बराबर पाई इंटू टू इंटू त्रिज्या आर, टू पाई आर. वृत्त की परिधि का सूत्र क्या है, तो टू पाई आर हो जाता है, ठीक है ना। वृत्त की जीवा क्या होती है? जीवा जीवा एक ऐसा रेखाखंड होता है जिसके दोनों सीमांत बिंदु पर वृत्त स्थित हो तो जीवा कहलाता है। देखिए जैसे इस तरह से तो होता है, तो यहाँ पे ये जो रेखा होती है वो जीवा ही तो कहलाती है ना, तो ये चीज़ हो जाती है। वृत्त का व्यास क्या है? व्यास वह जीवा है जिसमें वृत्त का केंद्र स्थित हो। व्यास बराबर टू इंटू त्रिज्या। वर्ग क्या है, आप लोग अच्छे से जानते हैं वर्ग क्या होता है, जिसकी चारों भुजाएं बराबर, अगर ए माना तो दूसरी भी है, तीसरी भी भुजा ए है और चौथी भी भुजा ए ही होती है, यही तो वर्ग होता है ना। तो इस तरह से आपका हो जाता है, यानी कि वर्ग एक आयत है जिसकी दो क्रमागत भुजाएं बराबर होती हैं। वर्ग ऐसा चतुर्भुज है जिसकी चारों भुजाएं बराबर होती हैं और सभी कोण समकोण होते हैं। सभी कोण कितने के होते हैं, तो समकोण, और समकोण आपके कितने होते हैं, कितने डिग्री के होते हैं, तो नब्बे डिग्री के होते हैं, है ना। इस तरह से आपका हो जाता है। क्वेश्चन है, किसी चतुर्भुज की समांतर भुजाओं का प्रत्येक युग्म परस्पर समांतर हो उसे क्या कहते हैं? तो किसी चतुर्भुज की समांतर भुजाओं का प्रत्येक युग्म परस्पर समांतर हो तो उसे समांतर चतुर्भुज कहते हैं। क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन आपका हो जाता है, आयत का प्रत्येक कोण कितने डिग्री का होता है? तो आयत कैसी होती है, जिसकी दो भुजाएं आमने सामने की बराबर होती हैं और दूसरी आमने सामने की, देखिए ये और ये बराबर हो जाती हैं, ये और ये, इसी तरह तो आयत होता है ना। तो ये भुजा ये भुजा देखिए बराबर हो गई, ये भुजा और ये भुजा आपकी बराबर हो गई, यानी आयत का कोण कितने डिग्री का होता है, तो नब्बे डिग्री का ही होता है, यानी समकोण होता है, है ना।
चतुर्भुज के अंतःकोणों का योग कितना होता है? तो चतुर्भुज के अंतःकोणों का योग 360 डिग्री होता है। कितना होता है? तो 360 डिग्री होता है। चक्रीय बिंदु को समझाएं। तो चक्रीय बिंदु, चक्रीय बिंदु क्या होता है? जैसे आपका एक ये सर्किल बना हुआ है, यानी ये व्यास बना हुआ है ना, यहाँ पे आपके तो ये आपका ए बी और सी, तो ये क्या है? चक्रीय बिंदु है ना। तो जो बिंदु एक वृत्त पर स्थित होते हैं उन्हें चक्रीय बिंदु कहते हैं, क्योंकि वृत्त आपका ये है और वृत्त पर ये स्थित है, तो ये क्या है? ये चक्रीय बिंदु हो जाते हैं। संख्याओं एक जीरो पाँच जीरो सात जीरो आठ नौ का बहुलक ज्ञात कीजिए। बहुलक का मतलब क्या होता है? बहुलक का मतलब अभी डिस्कस कर चुके हैं, जो सबसे ज़्यादा बार संख्या आती हो वही बहुलक हो जाता है। यानी देखिए यहाँ पे सबसे ज़्यादा बार कौन सी संख्या दिख रही है, तो पहले ऐसे कर लेते हैं ज़ीरो ज़ीरो ज़ीरो, तो ज़ीरो कितनी बार है? ज़ीरो तीन बार है। और उसके बाद एक, देखिए एक जो है वो आपका एक ही बार हो जाता है। फिर पाँच कितनी बार हो जाता है, तो पाँच एक ही बार हो जाता है। उसके बाद सात कितनी बार हो जाता है, तो एक ही बार हो जाता है। और आठ भी आपका एक बार हो जाता है, है ना। और नौ आपका कितनी बार हो जाता है, तो एक बार, यानी सबसे ज़्यादा बार जो आई है संख्या, यानी वो आपका ज़ीरो हो जाता है। तो यहाँ पे ज़ीरो राइट है। उसके बाद यहाँ पे जो आपका क्वेश्चन है, जो आपकी सीरीज में दिए हुए हैं, तो यहाँ पे हमने देखिए इसको लिख भी दिया है यहाँ पे, आ, लेकिन आपका यहाँ पे ये क्यूब रूट, ये ऊपर थ्री ये नहीं लगा हुआ था, है ना, ये सिर्फ ऐसे ही, सिर्फ इस तरह से लिखा हुआ था एक सौ पच्चीस गुणे तीन सौ तैंतालीस, लेकिन यहाँ पे ये थ्री लगा हुआ है, ये क्या क्यूब रूट के अंदर, ठीक है, क्यूब रूट का मान ज्ञात कीजिए। तो आपको पता है 125 किसका है, तो आप इस तरह से आपको पहली बात तो याद होगा तो कि ये पाँच का है, है ना, और गुणे ये कितने का है, तो 300 जो आपका 43 हो जाता है वो सात का है। अगर आप इस तरह से, अगर जैसे बाई चांस आपको नहीं आ रहा है तो आप क्या करेंगे, इसके गुणनखंड कर लेंगे, है ना। गुणनखंड करने के बाद आप इसमें कर लेंगे, लेकिन उसमें बहुत ज़्यादा टाइम लगता है, तो आप इनको अच्छे से याद कर लें, कम से कम आप पंद्रह तक तो इनको याद ही कर लें कि एक का क्यूब कितना होता है, दो का क्यूब कितना होता है, तीन का क्यूब कितना होता है, ये सारे आप याद कर लें, ठीक है ना। उसके बाद देखिए ये पाँच का हो गया, एक सौ पच्चीस पाँच का है और तीन सौ तैंतालीस सात, तो पाँच सत्ते पैंतीस, यानी यहाँ पे देखिए पैंतीस आंसर सही है। एक लंब वृत्तीय बेलन के आधार की त्रिज्या पाँच सेंटीमीटर तथा ऊंचाई चौदह सेंटीमीटर है, बेलन का वक्र पृष्ठ ज्ञात कीजिए। यहाँ पे क्या कह रहे हैं कि बेलन का जो वक्र पृष्ठ है उसको ज्ञात करना है। तो देख लेते हैं, सबसे पहले टू पाई आर एच बेलन के वक्र पृष्ठ का फॉर्मूला है, है ना, क्योंकि बेलन के जो वक्र पृष्ठ का फॉर्मूला हो जाता है वो क्या हो जाता है, तो टू और पाई आर एच।
ये किसका है, तो बेलन के वक्र पृष्ठ का। लिख देते हैं बेलन के वक्र पृष्ठ का, पृष्ठ का। उसके बाद यहाँ पर संपूर्ण वक्र पृष्ठ नहीं पूछ रहा है, कितना पूछ रहा है, संपूर्ण यानी वक्र पृष्ठ अगर पूछता तो फॉर्मूला दूसरा होता, यानी टू पाई आर स्क्वायर होता। कितना होता, टू पाई आर स्क्वायर. अगर ये संपूर्ण पूछ रहा होता, यहाँ पे संपूर्ण की बात नहीं हुई है, संपूर्ण यहाँ पे देखिए थोड़ी सी जगह संपूर्ण, तो टू पाई आर स्क्वायर होता और सिर्फ बेलन का वक्र पृष्ठ टू पाई आर एच हो जाता है। तो इस चीज़ को आप लोग ध्यान रखिएगा कि अगर संपूर्ण पृष्ठ आता है तो आपका फॉर्मूला ये हो जाता है, और अगर सिर्फ वक्र पृष्ठ आता है तो टू पाई आर एच हो जाता है। और क्या कह रहे हैं कि एक लंब वृत्तीय बेलन, तो बेलन आपका इस तरह से हो जाता है और ये लंब वृत्तीय बेलन है, ये इसकी क्या है, ये हाइट हो जाती है और यहाँ पे ये आर यानी त्रिज्या हो जाती है, है ना। तो यहाँ पे क्या पूछ रहे हैं, बेलन का वक्र पृष्ठ, तो क्या करेंगे टू पाई आर एच। अब क्या करेंगे, इनका मान रख देंगे, तो जो टू है तो टू ही रहेगा, है ना, और पाई तो गुणे बाईस बटे सात हो जाएगा, गुणे तो यहाँ पे कितना है, एक आधार पाँच सेंटीमीटर है ना, पाँच सेंटीमीटर है, और ऊंचाई कितनी है चौदह सेंटीमीटर, तो गुणे चौदह सेंटीमीटर हो जाता है। अब यहाँ पे समझ लें कि जो ये आपका सात है, सात इक्कम सात, सात दूनी चौदह, ये इस तरह से हो जाता है। उसके बाद आप इसको कर लें पाँच दूना दस, ये पाँच दूना दस हो गए, यहाँ पे पाँच दूना दस हो गए और बाईस चौवालीस, है ना, इस तरह से आप कर लें तो बराबर बाईस, बाईस दूना चौवालीस हो गए और आपके गुणे दस हो गए, और आप इस तरह से आप कर लें। यहाँ पे जगह नहीं बची, हम इसको इरेज कर देते हैं, फिर से करते हैं, ठीक है ना। तो आपका क्या हो जाता है टू इंटू बाईस गुणे सात, ये किसका मान है, तो ये पाई का बाईस बटे सात गुणे पाँच गुणे चौदह, ठीक है, सात एक कम सात, सात दूनी चौदह, और यहाँ पे दो और गुणे बाईस, दो गुणे बाईस कितना हुआ, तो बराबर चौवालीस हो गया, है ना, और पाँच दूना दस तो गुणे दस, तो यहाँ पर चार और चार और एक जीरो, चार सौ चालीस सेंटीमीटर स्क्वायर, ठीक है ना, सेंटीमीटर स्क्वायर इस तरह से हो जाता है। उसके बाद आपका क्वेश्चन हो जाता है नौ बटे उनचास A square minus four B square के गुणनखंड कीजिए।
अब यहाँ पे देखते हैं, यहाँ पर आप क्या कर सकते हैं कि नौ को लिख सकते हैं तीन का स्क्वायर, तीन तिया नौ होता है ना, तो आप यहाँ पे क्या लिख सकते हैं, तीन का स्क्वायर लिख सकते हैं। और उनचास को क्या लिख सकते हैं, सात का स्क्वायर, सात सत्ती उनचास। और देखिए तीन का स्क्वायर आप लिखेंगे तो कितना होगा, तीन तिया नौ, और सात का स्क्वायर लिखेंगे तो सात सत्ती उनचास, ऐसे तो लिख सकते हैं ना, सात सत्ती उनचास हो जाता है। तो यानी देखिए तीन बटे सात और जो आपका ए है तो वो ए तो रहेगा क्योंकि ये स्क्वायर में है, तो इस तरह से ये आपका स्क्वायर हो जाएगा। और उसके बाद आपका माइनस हो जाएगा और टू बी, यहाँ पे ये आपका फोर बी स्क्वायर है तो टू बी और आपका स्क्वायर हो जाएगा। यहाँ पर फॉर्मूला लग जाएगा A square minus B square. क्या कौन सा फॉर्मूला लगेगा, A square minus B square बराबर ए प्लस बी और ए माइनस बी, ये लगेगा। ए की जगह पर तीन बटे सात ए और बी की जगह पर दो बी हो गया, यानी आपका फॉर्मूला जो हो गया वो आपका हो जाता है तीन बटे सात ए प्लस दो बी, यहाँ पे लिख देते हैं फॉर्मूला जो हो जाता है वो तीन बटे सात ए प्लस टू बी और हो जाता है तीन बटे सात, ये तीन है, तीन बटे सात ए माइनस टू बी, इस तरह से हो जाता है, ठीक है ना। क्वेश्चन आपका है सम चतुर्भुज के क्षेत्रफल का सूत्र लिखें। सम चतुर्भुज का जो क्षेत्रफल होता है वो एक बटा दो होता है, दोनों विकर्णों के गुणनखंड यानी गुणनफल के बराबर, यानी एक बटा दो। अगर पहले विकर्ण की लंबाई डी वन है तो दूसरे विकर्ण की लंबाई कितनी होगी, तो डी टू होगी, यानी कि एक बटे दो और डी वन गुणे डी टू, इस तरह से हो जाता है। यदि वृत्त का व्यास 14 सेंटीमीटर है तो वृत्त की परिधि ज्ञात कीजिए। वृत्त की परिधि जो होती है वो टू पाई आर होती है। वृत्त की परिधि क्या होती है, तो वृत्त की परिधि टू पाई आर बराबर two pi r. Two pi r भी आप टू आर पाई भी लिख सकते हैं, टू पाई आर, क्योंकि आप इधर का इधर कर दें तब भी मान तो वही रहेगा ना। तो इस तरह से टू तो आपका टू ही रहेगा और पाई का मान कितना रहेगा तो बाईस बटे सात और गुणे आपका कितना हो जाएगा, गुणे टू पाई आर. यहाँ पे देखिए क्वेश्चन में क्या कह रहे हैं कि ये यदि वृत्त का व्यास 14 सेंटीमीटर है तो वृत्त की परिधि ज्ञात कीजिए। अब यहाँ पे सात क्यों आया, क्योंकि व्यास का आधा होता है ना त्रिज्या, तो आर त्रिज्या आप आधा कर देंगे तो यहाँ पे सात हो जाएगा। यहाँ पे कर देते हैं सात को सात से काट दिया और ये आपका हो गया बाईस दूना चवालीस हो गया, यानी फोर्टी फोर हो जाता है, फोर्टी फोर सेंटीमीटर, ये आंसर हो गया आपका। क्वेश्चन है, एक सत्रह सेंटीमीटर लंबे और सात सेंटीमीटर चौड़े आयत के चौड़ाई के परितः घुमाने पर बने बेलन का आयतन ज्ञात कीजिए। अब यहाँ पे क्या कह रहे हैं, एक सत्रह सेंटीमीटर लंबे और सात सेंटीमीटर बने आयत के चौड़ाई के, क्या आयत के चौड़ाई की, पहले आपकी एक आयत है, हमने छोटी सी आयत बना ली क्योंकि यहाँ पे जगह थोड़ी सी कम है। आयत के चौड़ाई है ना, चौड़ाई के परितः, जैसे आपने कागज लिया उसकी जो चौड़ाई है उसको आपने फोल्ड किया तो चौड़ाई के परितः घुमाने पर, क्योंकि पेज होता है ना कि एक लंबाई के परितः घुमाया जाता है, एक चौड़ाई के परितः घुमाया जाता है, तो जब आपने चौड़ाई के परितः घुमाया तो बेलन का आयतन ज्ञात करना है। तो जो ये चौड़ाई की परितः है तो इसी के परितः तो घुमाना होगा ना, जब इसी के परितः घुमाना होगा तो ये बेलन का जो बनेगा उसका वो पूछ रहे हैं। तो इस तरह से, अब इस तरह से ये बनके तैयार होगा। जैसे बेलन कैसे बनता है, ऐसे ही तो बनता है। तो आयत के परितः ऐसे से आपने घुमाया तो ये आयत के परितः आपका बनके तैयार हुआ। और जो आयत थी वो देखिए यहाँ पे, क्योंकि आयत को घुमाया गया है ना, तो ये लंबाई इसकी सत्रह हो जाती है और जो चौड़ाई है, ये जो चौड़ाई है वो सत्रह हो जाती है। यहाँ पे देख सकते हैं आप, यानी एक सेंटीमीटर, सत्रह सेंटीमीटर लंबा, ये लंबा है ना, और जो चौड़ा है तो वो सात सेंटीमीटर हो जाता है यहाँ पे। तो प्रश्न में कि सत्रह सेंटीमीटर लंबे और सात सेंटीमीटर चौड़े आयत की बात की जा रही है। यहाँ चौड़ाई के परितः घुमाने पर इसका मतलब है कि जो आपने घुमाया है, है ना, तो वो चौड़ाई के परितः घुमाया है। अब आप यहाँ पे समझ गए होंगे, आप एक कागज लीजिएगा और उसको घुमा के देखिएगा, ठीक है, चौड़ाई के परितः तो बेलन बनता हुआ दिखाई देगा। एक चौड़ाई का फिक्स रख लीजिए, चौड़ाई को पकड़ लीजिए और दूसरे चौड़ाई को घुमाइए। आयतन बेलन का कितना होता है तो सूत्र देख लेते हैं, कौन सा सूत्र लगेगा। तो आपका सूत्र हो जाएगा पाई आर स्क्वायर एच, ठीक है ना। अब यहाँ पे चौड़ाई की बात की जा रही है, पहले हम इसको काट लेते हैं, उसके बाद इस पे हम और थोड़ा सा डिस्कस करेंगे। तो जो पाई का मान है कितना है, तो पाई का मान आपका हो जाता है बाईस बटे सात गुणे आपका हो जाता है आर स्क्वायर है तो सत्रह गुणे सत्रह है ना, और गुणे सात, यही तो है क्योंकि आर स्क्वायर है तो दो बार रखना होगा, उसके बाद सात होगा। उसके बाद आप क्या करेंगे कि आपका सात से सात कट जाएगा, सात से सात कट गया ना, तो बचा कितना यहाँ पे बाईस गुणे सत्रह गुणे, यहाँ पे सत्रह है, सत्रह गुणे सत्रह ये हो गया ना। तो जब आप इसका गुणा करेंगे तो आंसर आपका निकल कर आएगा छः हजार तीन सौ अट्ठावन।
उसके बाद देखिए यहाँ पे और क्या चीज़ है जो हमने कहा था डिस्कस करेंगे कि लंबाई के परिता घुमाएंगे तो त्रिज्या आर आएगी, लेकिन यहाँ पर चौड़ाई के परिता घुमाने की बात हो रही है, ठीक है ना। तो चौड़ाई के परिता घुमाने की बात हो रही है तो आपका हो जाएगा यही, क्योंकि वैसे सात आप करते हैं लेकिन यहाँ पे सत्रह रखा गया है, ठीक है। क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन है, एक बाग में आम के तेईस सौ चार पेड़ हैं, प्रत्येक पंक्ति में उतने ही पेड़ हैं जितने की बाग में पंक्तियां हैं, पंक्तियों की संख्या ज्ञात कीजिए। अब इसमें क्या करना है, सिर्फ आप लोगों को क्या करना है, वर्गमूल निकालना है इसका। भाग विधि द्वारा हम वर्गमूल निकाल लेंगे। तो सबसे पहले क्या करेंगे, इस लाइन को करेंगे और इसमें हम तेईस सौ चार है ना, यही तो नंबर दिए हुए तेईस जीरो चार। अब इसको भाग विधि द्वारा सबसे पहले हम जोड़े बनाएंगे, तो जोड़े बना लिए। अब देखिए दो दूना चार, तीन तिया नौ, चार चक्कू सोलह और पचम पच्चीस। अगर पाँच से करते हैं तो पचम पच्चीस यानी कि ज़्यादा हो जाएंगे। चार चक्कू सोलह तो तेईस से कम है, तो हम क्या करेंगे, चार चक्कू सोलह यहाँ पे हो गए। और शर्त यहाँ पे क्या होती, जो संख्या हमने यहाँ पे रखी वही संख्या यहाँ पे रखी और उसके नीचे भी वही संख्या हम रख देंगे। अब क्या करना है, इसको जोड़ देंगे और इसको घटा देंगे। तो तीन में से छः जा नहीं सकता, ठीक है ना, तो हमने इससे एक उधार ले लिया, यहाँ पे तेरह बन गए। अब तेरह में से छः जाएंगे तो कितने बचेंगे, तो तेरह में से आपके छः जाएंगे, देखिए सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह, आपके सात बच गए ना, तो सात। अब यहाँ पे कुछ भी नहीं बचा तो यानी ज़ीरो, या आप ऐसे कट कर दें। और उसके बाद आपको पूरा जोड़ा उतारना है तो ज़ीरो चार। अब ये आपका सात सौ चार हो गया। अब ये किससे कटेगा, पहले हम इस इसमें भी तो एक स्टेप अभी बाकी है ना, चार और चार कितना होता है तो आठ होता है। यहाँ पे हम ऐसा नंबर रखेंगे जो ये कट जाए जिससे, तो लगभग छः या सात से हम रख दें। तो हम यहाँ पे कितने, सात से या आठ से हम रख के देखते हैं, ठीक है ना। तो आठ आठ और आठ, आठ अठाई चौंसठ, चौंसठ के चार और हासिल छः, आठ अठाई चौंसठ, पैंसठ छाछठ सड़सठ अड़सठ उनहत्तर सत्तर, सत्तर हो गया ना, तो आपका सात सौ चार है, यानी कि आठ से आपका पूरा पूरा कट गया, ठीक है ना। तो इस तरह से आपका जो अड़तालीस है वो आंसर आ जाएगा, यानी कि अड़तालीस पंक्तियां हैं। कितनी पंक्तियां हैं, तो अड़तालीस पंक्तियां हैं, अड़तालीस पंक्तियां हो जाती हैं। और जैसे इसमें एक चीज़ और समझने वाले, जैसे एक बाग में आम के तेईस सौ चार पेड़ हैं, प्रत्येक पंक्ति में उतने ही पेड़ हैं, कितने पेड़ हैं ये नहीं पता है। मान लीजिए हर पंक्ति में तीन पेड़ हैं, तो तीन पेड़ हैं, मानते हैं, सिर्फ यहाँ पे मानते हैं पेड़ है, जितने की बाग में पंक्तियां हैं, पंक्तियों की संख्या आपको ज्ञात करनी है, उतने ही पेड़ है, यानी तीन पंक्तियां हैं तो तीन तीन हर पंक्ति में पेड़ लगे हुए हैं। तो इसको इस तरह से समझते हैं, यानी आपका आंसर तो निकल कर आ गया है, ठीक है।
क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन है tan forty five degree minus cot thirty degree plus two cos thirty degree minus sine ninety degree का मान ज्ञात कीजिए। तो अब हम इसका मान रखेंगे और उसके बाद इसमें हम काट पीट देंगे, है ना। तो सबसे पहले देखते हैं कि टेन फोर्टी फाइव का मान कितना होता है। तो टेन फोर्टी फाइव का मान वन होता है, माइनस लगा हुआ है तो माइनस यहाँ पे लगा दिया। कॉट थर्टी का मान होता है रूट थ्री, तो रूट थ्री और यहाँ पे प्लस का सिंबल है तो प्लस, उसके बाद टू तो टू ही रहेगा, और यहाँ पे जब कोई अंक होता है और वहाँ पे कोई निशान नहीं होता है यानी कि वो गुणे का हो जाता है। कॉस थर्टी यानी रूट थ्री बाई टू हो जाता है और साइन नाइन्टी, साइन नाइन्टी का मान एक हो जाता है। अब देखिए ये एक आपका एक ही है और minus root three plus two, अब यहाँ पे है आपका रूट थ्री बराबर टू, तो इसको हमने क्या किया, इसको जैसे आपका ये जो दो है, ठीक है, यहाँ पे दो और यहाँ पे दो, ये दोनों दो कट गए तो बचा कितना, रूट थ्री ही तो बचा और माइनस का एक बचा। यानी आपने क्या किया, ये प्लस का एक है, है ना, ये जो माइनस का एक है वो कट जाएगा और प्लस का ये इससे कट गया। अब ये रूट थ्री प्लस का और रूट थ्री माइनस का ये दोनों कट गए तो बचा क्या, तो ज़ीरो ही तो बचा, इसलिए ज़ीरो आंसर है। इस तरह से आप सॉल्व कर सकते हैं बहुत अच्छे से, लेकिन इनको सॉल्व करने के लिए आपको जो मान है वो बहुत अच्छे से याद होने चाहिए, फुल कॉन्फिडेंस में आपको याद होने चाहिए। ये नहीं है कि हाँ आता है बस ठीक है, मगर ऐसा नहीं, बहुत अच्छे से मान आना चाहिए। Cot 45 degree minus sine square 45 degree minus cos 245 degree plus sine 90 degree को हल कीजिए। तो सबसे पहले क्या करेंगे, वही कि उसका मान रख लेंगे। तो कोट 45 डिग्री का मान कितना होता है, कोट 45 का जो मान होता है वो एक होता है, यहाँ पे माइनस का माइनस का सिंबल है तो माइनस लगा लेंगे। साइन स्क्वायर 45, स्क्वायर है ना, यानी दो बार करना है तो इसका मान क्या होता है, तो एक बटे दो और माइनस एक बटा दो। और कॉस 45 यानी कि यहाँ पे क्या है, देखिए समझिए, यहाँ पे यहाँ पे एक मान हो जाता है। अब इसको हम इस तरह से समझ लेते हैं, यहाँ पे है आपका आंसर सही है, लेकिन यहाँ से हम समझ लेते हैं तो एक हो गया और उसके बाद आपका जो मान हो जाता है माइनस फोर्टी फोर्टी यानी कोट फोर्टी फाइव का मान एक हो जाता है और माइनस साइन स्क्वायर का मान एक बट्टा आपका रूट दो हो जाता है। स्क्वायर है तो इसलिए यहाँ पे स्क्वायर माइनस है आपका, फिर उसके बाद क्या दिए हैं, माइनस आपका है कॉस फोर्टी फाइव, तो वन बटे रूट टू है ना, और स्क्वायर है तो आपका यहाँ पे स्क्वायर लग जाएगा। फिर साइन नाइन्टी डिग्री का मान तो प्लस एक है तो एक हो जाएगा। अब क्या करेंगे, देखिए यहाँ पर एक प्लस एक जुड़ जाएगा, क्या होगा, तो एक प्लस एक जुड़ जाएगा और आ, क्या करेंगे, स्क्वायर करेंगे, दो में से दो घट जाएगा यानी माइनस एक बटे दो और माइनस एक बटे दो यानी माइनस एक हो जाएगा, यानी दो माइनस एक बटा दो माइनस एक बटा दो, दो में से एक जाएगा तो कितना रह जाएगा, तो दो में से एक जाएगा यानी आधा आधा एक हो गया ना, और दो में से एक गया तो कितना बचा, एक ही बचा। तो इस तरह से आपका ये आंसर यहाँ पर हो जाएगा। क्वेश्चन है sec thirty minus two cot forty five degree और माइनस फोर बटे root three sine thirty degree plus two cos zero degree का मान ज्ञात कीजिए। सेक थर्टी डिग्री का मान कितना होता है, तो सेक थर्टी डिग्री का मान होता है टू बाई रूट थ्री और उसके बाद minus two cot forty five का मान कितना होता है, तो टू कोट फोर्टी फाइव का मान यहाँ पे देख लेते हैं। माइनस के बाद देखिए यहाँ पे एक लगा हुआ है या और उसके बाद आपका हो जाता है forty five minus four by root three, तो minus four by root three plus one by four plus two. अब यहाँ पे देखिए इसको समझिए, यहाँ पे root by two by root three minus two minus two by root three plus two. अब देखिए कट गया तो यहाँ पे ज़ीरो आ गया। अब इसको समझ लें, यहाँ पे two by root three minus two into one minus four by root three और यहाँ पे आपका हो जाता है इंटू वन और upon two plus two into one, ठीक है ना। अब क्या करेंगे, देखिए यहाँ पे आपका दो इक्कम दो, दो दूना चार, यहाँ पे दो बच गए, ठीक है। अब क्या करेंगे, यहाँ पे आपका उतार लेंगे दो बटे रूट थ्री माइनस दो माइनस दो बटे रूट थ्री प्लस दो। अब क्या करेंगे, ये दो आपके माइनस के और दो प्लस के ये कट गए और दो बाई रूट थ्री और माइनस दो बाई रूट थ्री ये आपका कट गया, तो बचा क्या, ज़ीरो आंसर। क्वेश्चन है sine thirty degree plus cos sixty degree plus tan forty five का मान ज्ञात कीजिए। मान रख लेते हैं पहले, तो sine thirty degree plus cos sixty degree plus tan forty five degree का यहाँ पे मान है साइन थर्टी डिग्री का मान एक बटा दो हो जाता है। क्या हो जाता है, साइन थर्टी डिग्री का मान एक बटा दो हो जाता है, प्लस तो यहाँ पे भी प्लस होगा, है ना। कॉस सिक्सटी डिग्री का मान कितना होता है तो एक बटा दो होता है। और उसके बाद चिन्ह का है कहाँ है तो प्लस का है, फिर टेन और फोर्टी फाइव डिग्री, तो इसका मान क्या हो जाता है तो प्लस का सिंबल है तो प्लस का ही रहेगा और इसका मान एक हो जाता है। अब क्या करेंगे, इनका एलसीएम ले लेंगे यानी बराबर कर लेंगे, जो हर है उसको बराबर करेंगे और बराबर करने के बाद आपका दो एक, ये बराबर तो आप बहुत अच्छे से कर पाएंगे। अगर कहीं पे कोई कंफ्यूजन है तो आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करें, हम ज़रूर से ज़रूर उसका रिप्लाई करेंगे। अब क्या है, आधा और आधा जुड़ेगा तो कितना बनेगा, एक बनेगा, और एक जुड़ेगा तो दो बन जाएगा, है ना। एक आधा और आधा कितना हुआ तो एक ही तो हुआ, और एक बनेगा तो यहाँ पे एक जुड़ जाएगा तो एक और हो जाएगा, यानी कि दो यहाँ पे आपका आंसर हो जाता है, ठीक है ना। यहाँ तक आप लोगों की सीरीज़ कंप्लीट हो जाती है। I hope आप लोगों को सेशन अच्छा लगा होगा। अगर सेशन अच्छा लगा है तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर करें, और अगर अभी तक आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस कर लें, जिससे कोई भी नोटिफिकेशन हो वो आप तक पहुंच सके। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक आप लोग अपना ख्याल रखें और स्टडी को कंटिन्यू करें। Thank you.